Hello everyone, welcome to gk by gurjit mam YouTube channel and today I am going to discuss about most important questions for Durga Shakti exam. जैसे कि Durga shakti एग्ज़ाम जो एक्सपेक्टेड है वो दिसंबर में है, तो उसके लिए आज की वीडियो रहेगी। कोशिश कीजिएगा कि वीडियो को एंड तक देखें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आप सभी को हो सके। सो फर्स्ट क्वेश्चन is, Haryana का पहला गुलाबी महिला पुलिस थाने का उद्घाटन किसने किया था? पूर्व डीजीपी बी एस संधू द्वारा किया गया था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला गुलाबी महिला पुलिस थाने का उद्घाटन कब किया गया था? तो 18 अगस्त 2019 को इसका उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला महिला पुलिस थाने की शुरुआत कब हुई थी हरियाणा में? तो 29 अगस्त 2015 को हुई थी। किस दिन? रक्षाबंधन वाले दिन, यानी कि महिलाओं को एक रक्षाबंधन पर एक उपहार दिया गया था सरकार की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला महिला पुलिस थाने की शुरुआत हरियाणा में कहाँ से हुई थी? पंचकुला से हुई थी और मनसा देवी कॉम्प्लेक्स से। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑपरेशन दुर्गा की शुरुआत कब हुई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा क्योंकि ऑपरेशन दुर्गा या फिर Durga shakti के लिए ही एग्ज़ाम है। तो ऑपरेशन दुर्गा की शुरुआत कब हुई थी? 13 अप्रैल 2017 को इसकी शुरुआत हुई थी। और ये किसके लिए बनाया गया है? महिलाओं के साथ होने वाले छेड़छाड़ की घटनाओं को रोकने के लिए Durga shakti या फिर ऑपरेशन दुर्गा की शुरुआत हुई थी। कहाँ से? हरियाणा में। और ये किसकी तर्ज पर था? यूपी की एंटी रोमियो स्क्वाड की तर्ज पर ये बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Durga shakti ऐप कब लॉन्च की गई? 12 जुलाई 2018 को लॉन्च की गई थी Durga shakti ऐप। और इसके लिए महिलाओं को अपने मोबाइल में ऐप डाउनलोड करनी पड़ती है। तो ये थी Durga shakti ऐप। नेक्स्ट है, Durga shakti ऐप का स्लोगन क्या है? भय से मुझे अब मुक्ति है, Durga shakti ऐप मेरी शक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कुल महिला पुलिस स्टेशनों की संख्या कितनी है? तो 34 है कुल महिला पुलिस स्टेशन हरियाणा में। और हरियाणा पहला राज्य है जिसके प्रत्येक जिले में महिला पुलिस स्टेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला महिला पुलिस ट्रेन, ट्रेनिंग सेंटर कहाँ पर है? तो ये सेंटर कहाँ पर है? हिसार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पहला महिला पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कब बना था? 26 जनवरी 2018 को बना था और कहाँ पर? हिसार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर घर लक्ष्मी योजना क्या है? ये योजना Haryana police द्वारा महिलाओं को जागरूक करने के लिए घर घर जाकर उन्हें इसकी जानकारी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला पुलिस दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 अगस्त को मनाया जाता है महिला पुलिस दिवस। एंड नेक्स्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर 112 की शुरुआत कब की गई थी? तो 12 जुलाई 2021 को इसकी शुरुआत की गई थी। पहले जो इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर था वो 100 था, बट अब क्या है, 112 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Durga shakti के लिए दो गाड़ियां किन दो शहरों के लिए रवाना की गई थी? यानी कि जब Durga shakti ये चलाया गया था जब कार्यक्रम, तो इसके लिए दो गाड़ियां रवाना की थी, कहाँ? एक जींद के लिए और दूसरी नरवाना के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किन दो डीएसपी ने गाड़ियों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था? यानी कि जींद और नरवाना के लिए जो गाड़ियां रवाना की गई थी तो उसके लिए जो डीएसपी थे पवन शर्मा और सेकंड है परमजीत सिंह समोता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला हेल्पलाइन नंबर क्या है? 1091 महिला हेल्पलाइन नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police की Durga shakti ऐप को कौन कौन से सम्मान मिल चुके हैं? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। 2019 में सर्वश्रेष्ठ आईटी उत्कृष्ट अवार्ड मिला है एंड फिक्की स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police की फुल फॉर्म क्या है? Protection of life in civil establishment, ये Haryana police की फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police शिकायत प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लास्ट टाइम भी एग्जाम में आया था। So answer is Navraj Sandhu. Haryana के नए डीजीपी प्रशांत कुमार अग्रवाल कब तक सेवा में रहेंगे, यानी कि उनका कार्यकाल कब तक रहेगा? तो 30 जून 2023 तक उनका कार्यकाल रहेगा। एंड नेक्स्ट है, हरियाणा आर्म आर्म पुलिस में कितनी बटालियन है? तो तीन बटालियन है, एक मधुबन है, सेकंड हिसार है और थर्ड कौन सी है? अंबाला है। Next question is, Haryana police department किसके अंतर्गत आता है? तो किसके अंतर्गत आता है? डिपार्टमेंट ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आता है। और हरियाणा के जो गृह मंत्री हैं कौन है? अनिल विज जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police की एब्रीविएशन क्या है? तो एचपी है जो Haryana police की एब्रीविएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला साइबर पुलिस स्टेशन कहाँ पर खोला गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। तो गुरुग्राम में खोला गया था, कब? 7 मार्च 2018 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला बाल मित्र पुलिस थाना कौन सा है या फिर कहाँ पर खोला गया? तो ये कहाँ पर खोला गया है? पलवल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का हरियाणा में कितने क्राइम पुलिस स्टेशन हैं? तो यहाँ पर हरियाणा में कितने साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन हैं? तो हरियाणा में कितने साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन हैं? सेवन है। पहला कहाँ पर? गुरुग्राम में खुला था। उसके बाद करनाल है, हिसार, रेवाड़ी, अंबाला और पंचकूला, इन सात जिलों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम नागरिकों के लिए Haryana police द्वारा कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया है? सो आंसर is हर समय। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police दिवस कब मनाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। इक्कीस अक्टूबर को मनाया जाता है Haryana police दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police में कुल कितने पुलिस मुख्यालय हैं? या तो आप किसी क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि कितने पुलिस मुख्यालय हैं, या फिर पूछेंगे कि कितने पुलिस जिले हैं। पुलिस जिले टोटल कितने हैं? चौबीस हैं। और जिले कितने हैं? बाईस हैं, क्योंकि हांसी और मानेसर जिले ना होते हुए भी क्या है? पुलिस जिले हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Durga Shakti rapid action force की वर्दी यानी कि यूनिफॉर्म का कलर कैसा होता है? तो ब्लू कलर होता है। नेक्स्ट है, हरियाणा में कुल पुलिस railway स्टेशन कितने हैं? सोलह है, पंद्रह हरियाणा के हैं और एक कहाँ पर है? चंडीगढ़ में है, यानी कि टोटल कितने हैं? सिक्सटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में पुलिस मित्र कक्ष की शुरुआत कब हुई थी? एक नवंबर 2017 को इसकी शुरुआत हुई थी पुलिस मित्र कक्ष की। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Haryana police के वायरलेस एंटीना कहाँ कहाँ पर है? तो तोशाम, ताकड़ी और सराहन में है Haryana police के वायरलेस एंटीना। ये भी लास्ट टाइम में एग्ज़ाम में क्वेश्चन आया था, तो आपने अच्छे से इसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुबन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर को किस नाम से जाना जाता था? यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं कि किस नाम से जाना जाता था, बट एट प्रेजेंट नाम चेंज है। तो पुलिस ट्रेनिंग स्कूल मधुबन के नाम से इसे जाना जाता था। एंड मधुबन ट्रेनिंग स्कूल की स्थापना कब हुई थी? चौदह मई उन्नीस सौ तिहत्तर को इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुबन ट्रेनिंग स्कूल को ट्रेनिंग स्कूल कब बनाया गया था? तो इसे कब बनाया गया था? नौ जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर को इसे ट्रेनिंग स्कूल बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police के प्रथम आईजीपी कौन थे? तो कौन थे? बी एस रोसा Haryana police के पहले आईजीपी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana police एक्ट कब बना था? 2007 में Haryana police एक्ट बना था। Haryana police एक्ट लागू कब किया गया था? तो 2008 में इसे लागू किया गया था। एंड इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, Haryana police 2008 से पहले किस एक्ट के तहत काम करती थी? तो किसके तहत? पंजाब पुलिस एक्ट 1934 के तहत काम करती थी, क्योंकि हरियाणा अलग राज्य बनने से पहले किसका हिस्सा था? पंजाब का हिस्सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में पुलिस रेंज कितनी है? तो हरियाणा में पुलिस रेंज पाँच है, हिसार, रोहतक, करनाल, अंबाला और साउथ रेंज जो रेवाड़ी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा आर्म पुलिस की पहली बटालियन, ये भी क्वेश्चन लास्ट टाइम आया था एग्जाम में, पहली बटालियन कहाँ पर? अंबाला में थी, 1966 में बनी थी और 1966 में ही कहाँ पर? मधुबन में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो कब स्थापित हुआ था? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ सतासी में स्थापित हुआ था राज्य अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, और ये कहाँ पर? मधुबन करनाल में है। इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? मधुबन करनाल में। नेक्स्ट है, Haryana police का पहला कंप्यूटरित जो केंद्र है वो कहाँ पर खुला था? 1979 में खुला था, कहाँ पर? चंडीगढ़ में। नेक्स्ट है, हरियाणा की पहली फोरेंसिक लैब, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, 1973 में ओपन हुई थी और कहाँ पर? रोहतक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेशल कोविड जेल कहाँ पर है हरियाणा के? रेवाड़ी में है। एंड नेक्स्ट है, हरियाणा के जेल मंत्री कौन है? तो हरियाणा के जेल मंत्री कौन है? रणजीत सिंह चौटाला।
और इनके पास जेल मंत्रालय के अलावा बिजली मंत्री भी यही हैं, अक्षय ऊर्जा विभाग भी इन्हीं के पास है। नेक्स्ट है, कमांडो विंग की शुरुआत हरियाणा में कब हुई थी? 1988 और 89 में इसकी शुरुआत हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नेवल करनाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित पुलिसकर्मी कौन है हरियाणा के? विजेंद्र सिंह जो बॉक्सर है एंड नेक्स्ट है ममता सोदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो पुलिस का जन्मदाता किसे कहते हैं? लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहते हैं। तो ये आज की वीडियो के 50 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा and press the bell icon जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। Thank you, thanks for watching.